हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक नए ब्लॉग के साथ और जैसे कि हमने एक ब्लॉग में बताया था कि इस जलासे का हम पानी जब खतम होगा तो मसली निकालेंगे तो आज आ चुके हैं और पानी लगभग खतम हो चुका है तो इसी से हम लोग मसली निकालेंगे और किस तरह से मसली हम पकड़ते हैं और क्या मिलता है यहां पर वह सारा चीज आप लोग को दिखाएंगे तो चलिए पहले इस बंबू यानिकी मास को निकालते हैं और उसके बाद फिर मसली पकड़ते हैं तो दोस्तों अभी मैं इस बंबू को निकालूंगा अब दो चार और डंडी है उसको निकाल रहते हैं फिर जानो करेंगे लगता है सारा का सारा बंबूला खा गया होगा अब चलो पानी में घुस्ते हैं इधार से घुस के मैं अंदर जाऊंगा ताकि मचली उधर चले जाए अब सार्य मछली जब एक साइड़ चले जाएंगे तो बीच में फिर हम लोग मेर बना देंगे continued और एक साइड का पानी हम दूसरे शाइड में फेक देंगे ताकि एक साइड से हम लोग मचली पकड़ पाएं और यहां पर मैं फावडे से मिट्टी लाकर पानी के बीच में डालूंगा जिससे कि पानी को दो हिस्सों में बाट देंगे हम लोग और एक साइड का पानी खाली करेंगे मिट्टी से अच्छे से मेल नहीं बन पा रहा है लगता है पत्थर लाना पड़ेगा अब पत्थर लाके यहां पर मेल में डाल के देखते हैं कि मेल रुकता है या फिर नहीं अब यह देख सकते हैं पत्थर में डाल रहा हूं बड़ा बड़ा पत्थर तो दे चुका हूँ, अब छोटा छोटा दो चार पत्थर भी दे देते हैं, जिससे कि जो मेड बना रहे हैं, उसकी मजबूती बनी रहे, और पानी जब एक तरफ से दूसरे तरफ फेकेंगे, तो फिर मेड न बहा जाए, और अब इसके उपर भी थ मिट्टी फावड़े में अच्छी तरीके से आ नहीं रहा है, चलब फावड़े को अब रख देते हैं, और हाथ में डालने की कोशिश करते हैं, क्योंकि फावड़े से मिट्टी डालने नहीं बन रहा था, इसलिए मैं अपने हाथ से ही मिट्टी को लाके, पत्थर के बीच बीच में डाल देता हूं, जिससे कि ये मेड की मजबूती बनी रहे, और पानी इसको न बहा ले जाए, तो दोस्तों देख सकते हैं, आप लोग बीच में मेड बन चुका है, इस साइड का पानी हम इस साइड फेकेंगे, उसके बाद जब इस साइड पानी कम हो जाएगा, तो यहाँ से हम मसली पकड़ेंगे, और किस तरह से फेक रहे हैं पानी मितां, देख सकते हैं आप लोग, तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग इधर पूरा पानी सूख चुका है और उधर पूरा पानी भर चुका है अब मैं आप लोग को बेक केमरा के सारे दिखाऊंगा कि मचलियां किस तरह से उचल कुद कर रहे हैं कि देख सकते हैं फ्रेंड्स आप लोग इस तरह से मचलियां फड़ फड़ा रहे हैं और इतना मचलियां पकड़ चुके हैं अब पकड़ते हैं और उसके बाद फिर आप लोगों को दिखाते हैं तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहां पर हमने मचली पकड़ा और इस तरफ सारा पानी भेज दिया और मचली दिखाना चाहूं तो यह बाल्टी में मचली हैं आप लोग देख सकते हैं आधा बाल्टी मचली इसमें तेल पिया सरकारी और खबसी और क्या है कुत्री कुत्री यह यह सारे मचली थे इसमें तो सारा हमने पकड़ लिया है तो दोस्तो एक मख्ली रह गया था उसको पकड़ने के मितान गये है आप देख सकते हैं ये पकड़ रहे हैं मख्ली पकड़ लिए दिखाओ जी आप देख सकते हैं अब लोग है चोटा मचली है बहुत बड़ा है यह अकले खाएंगे हम किसी को ने देंगे यह देख लीजी मचली ज्यादा बड़े तो नहीं है लेकिन ठीक है तो फेट पुरा खाली लग रहा है इस प्रेंड्स हम लोग मचली पकड़ के यहां पे धोने के लिए लाए थे और धो चुके हैं इसका भी जब पानी कम होगा तो इसका भी मचली पकड़ेंगे हम लोग उस दिन भी ब्लॉग बनाएंगे आप लोग को दिखाएंगे तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं बाल्टी में मचलियां धोने के बाद किस तरह दिख रही है और इन मचलियों को हम घर ले कि किस तरह से हमने मचली पकड़ा मचली को धोया कहां पे और कहां पे हम बाद में भी मचली पकड़ने वाले हैं तो हम तो फ्रेया सो चुके अब हम जा रहे हैं घर तो वीडियो आप लोग को जरूर पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक किजिए शेयर करने जिए और कमेंट जरूर किजएगा किस طरक आप लोग वीडियो देखना पसंद करते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजएगा क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करना भोल जाते हैं जो कि हमें सब्सक्राइब जरूर कर लेजेगा तो फ्रेंड्स थेंकियो फॉर वाचिंग टेक केर बाइबाइब जया हिंग